kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
राहुल गांधी देश के नंबर वन आतंकी, उन पर तो इनाम होना चाहिए। केंद्रीय मंत्री रवनीत बिट्टू का विवादित बयान। केंद्रीय मंत्री के बयान पर भड़के कांग्रेसियों ने सड़कों पर उतरकर किया प्रदर्शन, भाजपा को कटघरे में किया खड़ा। सारे देश में भाजपा के मंत्री के खिलाफ कार्रवाई की उठी मांग, लगे भाजपा मुर्दाबाद के नारे। bihar के भागलपुर में केंद्रीय मंत्री और bjp नेता रवनीत सिंह बिट्टू ने congress नेता राहुल गांधी को लेकर विवादित बयान दिया है। बिट्टू ने नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को देश का नंबर वन आतंकी बता दिया और कहा कि उन पर सबसे बड़ा इनाम होना चाहिए। बिट्टू ने राहुल गांधी पर सिखों के बीच फूट डालने की कोशिश की है, वो अलगाववादी जैसी बातें कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री और bjp नेता रवनीत सिंह बिट्टू ने congress नेता राहुल गांधी को लेकर विवादित बयान दिया है। बिट्टू ने नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को देश का नंबर वन आतंकी बताया है। केंद्रीय मंत्री बिट्टू ने कहा, राहुल गांधी ने सिखों को बांटने की कोशिश की है। सिख किसी पार्टी से जुड़ा नहीं है और ये चिंगारी लगाने की कोशिश है। राहुल गांधी देश के नंबर वन टेररिस्ट है। बिट्टू ने ये विवादित बयान और विवादित बातें राहुल गांधी के अमेरिका में सिखों को लेकर दिए गए बयान को लेकर कही है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय मंत्री द्वारा लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के खिलाफ विवादित टिप्पणी करने के बाद कांग्रेसी सड़कों पर उतर गए और दिल्ली में बड़ी संख्या में दिल्ली congress के प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में बड़ा प्रदर्शन हुआ। केंद्रीय मंत्री बिट्टू के इस्तीफा की मांग करते हुए कांग्रेसियों ने जमकर नारेबाजी की। police ने कई एक बड़ी नेताओं को हिरासत में लेकर प्रदर्शन को हिंसक होने से रोका। congress कार्यकर्ताओं में उबाल देखने को मिल रहा था। वो राहुल गांधी के खिलाफ अवैध टिप्पणी करने वाले मंत्री से माफी मांगे जाने की मांग भी कर रहे थे।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।